Good morning all of you. इस वीडियो में हम बात करेंगे b.ed और बीटीसी का जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है, कल से आने के बाद काफ़ी चीज़ें बदल गई हैं, तो उन सभी चीज़ों को चर्चा करेंगे। और सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि जो यूपी में यूपी टेट हुआ था उसके सर्टिफिकेट में क्या प्राइमरी लेवल वन के लिए क्या दिया गया था, और उसके बाद सीटेट का भी जो 2022 में पेपर हुआ था उसमें भी देखेंगे कि पेपर वन के लिए क्या बोला गया था, जो उसका मार्कशीट आया था। ठीक है, तो आइए चलते हैं, देखते हैं सबसे पहले क्या दिया गया है कि अगर पीआरटी के लिए b.ed एलिजिबल रहेगा या नहीं रहेगा, कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार क्या चेंजेस आएंगे। ठीक है, अभी की कंडीशन बता रहा हूँ, आगे चल के क्या होगा ये पता नहीं है, बस अभी की बातें मैं कर रहा हूँ कि जो प्रेजेंट में यानी कल के ऑर्डर के बाद जो अभी तक का कंप्लीटली जो सीन बना है उसके अकॉर्डिंग हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पॉइंट को, जब 2021 का जो प्राथमिक स्तर का टीटी था जिसका रिजल्ट जब आया था तो उसके अनुसार यहाँ पे सबसे पहले तो नॉइस डीएलएड के बारे में दिया गया था, तो ये लोग I think जीत गए थे कोर्ट से कि नॉइस डीएलएड को अलाउड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये तो अलग बात हो गई। मैं यहाँ पे बात करूँगा यूपी टेट b.ed के लिए, तो इसमें दिया गया था यूपी टेट 2021 की प्राथमिक स्तर की परीक्षा में सम्मिलित b.ed प्रशिक्षण योग्यता वाले अभ्यर्थियों का परीक्षा फल माननीय उच्च न्यायालय में योजित याचिका संख्या 1512 2022 प्रतीक मिश्रा व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य में पारित होने वाले अंतिम अंतिम निर्णय के अधीन रहेगा। यानी कि जो आप देख सकते हैं यहाँ पे माननीय उच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग जो डिसीजन आएगा उसके आधार पे ही डिसीजन लिया जाएगा, ये पहले से ही दे दिया गया है। इसीलिए यूपी यूपी में जो यूपी टेट 2021 का जो सर्टिफिकेट है अभी तक नहीं दिया गया है, क्योंकि इसी कोर्ट के ऑर्डर का इंतजार किया जा रहा था। अब ऑर्डर आ गया है, तो अभी के लिए क्या है कि जो b.ed वाले हैं छात्र उनका पीआरटी लेवल वन यानी कि प्राइमरी लेवल का पीआरटी का जो सर्टिफिकेट होगा वो b.ed वालों को नहीं दिया जाएगा। ठीक है, वो b.ed वालों को नहीं दिया जाएगा। तो ये तो पहला पॉइंट ये हो गया। ठीक, तो क्लियर हो गया। यूपी यूपी में जो b.ed वाले छात्र हैं उनका पीआरटी का सर्टिफिकेट नहीं दिया जाएगा, साफ साफ लिखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब बस आपको बी बीटीसी वालों को दिया जाएगा। अभी आगे चल के क्या होगा ये बात नहीं मैं डिस्कस कर रहा हूँ, अभी मैं बता रहा हूँ जो प्रेजेंट का सीन है। ठीक है, तो आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अब मैं डिस्कस करूंगा सीटेट के लिए। देखिए यहाँ पे मैंने कहीं से लिया है, ये ज़्यादा अच्छे से नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे मेन पॉइंट मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। इसमें भी आप देखेंगे यहाँ पे जो अंडरलाइन है सर बॉक्स में, यहाँ पे देखेंगे कि the certificate यहाँ पे बहुत अच्छे से नहीं दिख रहा है, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि by the फाइनल डिसीजन, मैं यहाँ से अच्छे से दिख रहा है, final decision of the honourable Supreme Court reminded in the SPL number ये दिया गया है three two two of two zero two two, SPL of number three thousand of two thousand twenty two, SPL number this. तो जो 2020 का सीटेट का सर्टिफिकेट दिया गया था उसमें भी यही बोला गया था कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अधीन रहेगा ये 2022 का सीटेट का सर्टिफिकेट, और जो 2021 का यूपी टेट का सर्टिफिकेट है ये भी आपका उच्च न्यायालय यानी कि उच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अधीन ही रहेगा। जो वहाँ पे ऑर्डर आएगा उसके अकॉर्डिंग ही इस पे डिसीजन लिया जाएगा। तो ये तो हो गई आपकी सीटेट की सेकेंड पॉइंट। अब हम बात करते हैं जैसे बिहार शिक्षक भर्ती है जो, तो बिहार शिक्षक भर्ती का देखिए अभी तो आई थिंक कोई डिसीजन नहीं आया है बीपीएससी की तरफ से। आ, जो भी डिसीजन होगा दो चार दिन में पता चल जाएगा आपको। लेकिन पहले मैं ये बता दूं कि जैसे जो सीटेट अभ्यर्थी इस बार के हैं, इस बार भी आई थिंक देख लेना आप लोग, जैसे 2022 में ये भी आ, मतलब आ, बोला गया था सीटेट की तरफ से, क्योंकि देखिए जो बिहार में शामिल हो रहे हैं लोग वो सीटेट बेसिस पे ही शामिल हो रहे हैं, अदर स्टेट के हों या फिर बिहार के ही हों। तो जैसे कि बीएड वाले जो हैं अगर सीटेट से शामिल हो रहे हैं तो अगर उनका सीटेट ही वैलिड नहीं रहेगा तो बिहार शिक्षक भर्ती में शामिल कैसे होंगे, ये भी बात है। तो ये सब चीज़ें देखनी होंगी, दो चार दिन में आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या किया जा रहा है। गवर्नमेंट जिस तरीके से जैसे मैनेज करेगी उस बेसिस पे आपको, फिर उसके बाद एनसीटी की तरफ से भी कुछ अभी बयानबाजी नहीं हुई है, जैसे होगा एक दो दिन में पता चल जाएगा। तो उसी तरीके से आप देखेंगे जैसे अगर यूपी टेट यूपी टेट जैसे भर्ती आती है 2023 में, तो बीएड वालों को मना किया गया है यहाँ पे कि प्राइमरी का उनका सर्टिफिकेट ही नहीं दिया जाएगा, तो जो लोग पास होंगे तो उस बेसिस पे तो नहीं बैठ सकते हैं, तो यहाँ पे भी उन लोगों को बाहर कर दिया जाएगा अभी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये थी कुछ मेन पॉइंट जो परफेक्ट रीजन है, मतलब जो बीएड वालों का सर्टिफिकेट ही नहीं मिलेगा तो शामिल कैसे होंगे। तो अभी देखते हैं क्या होता है बिहार शिक्षक भर्ती, क्योंकि ये तो प्रोसेस चल ही रहा है और उसमें फॉर्म भी भरे जा चुके हैं, तो देखते हैं क्या होता है उसमें, ठीक है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। इन्फॉर्मेशन कैसी लगी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा इस बेसिस पे। आ, ये जो न्यूज़ है मैंने न्यूज़ बताई है, मैंने अपने तरीके से कुछ भी यहाँ पे डिसाइड नहीं किया है। जो देखिए ये जो सर्टिफिकेट है इस पर भी ये सारी न्यूज़ दी गई है। फिर उसके बाद सीटेट में भी सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग ही आ, मतलब सर्टिफिकेट पेपर वन का यानी पीआरटी लेवल का देने को बताया गया है, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, have a nice day.